नमस्कार मित्रों, मैं एस एल बैरवा, सहायक आचार्य अर्थशास्त्र, राजकीय महाविद्यालय टोडा राय सिंह। मित्रों, आज इस वीडियो में हम समष्टि आर्थिक विरोधाभास अर्थात जोड़ संबंधी भ्रांति के बारे में अध्ययन करेंगे। मैक्रो इकोनॉमिक्स पैराडॉक्सेस और Fallacy of Composition. तो चलो शुरू करते हैं आज का ये बहुत खास टॉपिक, समष्टि आर्थिक विरोधाभास। आर्थिक विश्लेषण में कई बार ऐसी स्थितियाँ आती है जो बात एक व्यक्ति के रूप में तो सही एवं लाभप्रद हो सकती है, परंतु वह बात समग्र रूप में गलत एवं घातक सिद्ध होती है। जैसे एक देश में व्यक्तिगत बचत एक अच्छा गुण माना जाता है और यह व्यक्तिगत बचत उस व्यक्ति विशेष के लिए उचित एवं लाभप्रद हो सकती है, पर अगर राष्ट्र के सभी व्यक्ति समग्र रूप में बचत करने में जुट जाएं तो इसके दुष्परिणाम होंगे। समग्र रूप में बचत करने में जुट जाएं सभी व्यक्ति तो राष्ट्रीय उपभोग घटने से अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं की उपभोग मांग घट जाएगी। उपभोग मांग घट जाने से मंदी की स्थिति में मंदी की स्थिति आएगी। मंदी की स्थिति आने से आय, उत्पादन एवं रोजगार में कमी होगी। आय, उत्पादन, रोजगार में कमी से अर्थव्यवस्था को मंदी के कुचक्र में फंसकर घातक एवं अनुचित सिद्ध हो सकती है। तो इतने सारे दुष्परिणाम समग्र रूप से बचत करने के हैं। इसलिए अर्थशास्त्र में ऐसी परस्पर विरोधी स्थितियों को समष्टि आर्थिक विरोधाभास, Macro-Economic Paradoxes कहते हैं। परस्पर विरोधी स्थितियों को अर्थशास्त्र में समष्टि आर्थिक विरोधाभास कहते हैं। जो बात एक व्यक्ति के लिए सही और लाभप्रद हो सकती है, वही बात समग्र रूप में गलत और घातक सिद्ध होती है। दो परस्पर विरोधी स्थितियां हैं, इसलिए इनको समष्टि आर्थिक विरोधाभास कहते हैं। प्रोफेसर सेम्यूलसन ने आर्थिक क्षेत्र में ऐसी विरोधाभासों का विवेचन किया है जो व्यक्तिगत रूप में उचित है, किंतु समूह एवं राष्ट्र के रूप में वो अनुचित एवं घातक है। प्रमुख विरोधाभास इस प्रकार से है, ये इसके कई सारे उदाहरण अपन देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। कोई भी बात हो सकती है जो एक व्यक्ति के लिए तो अच्छी हो सकती है, लेकिन सभी के लिए वो घातक हो सकती है। तो इसमें प्रमुख विरोधाभास जो है वो ये है। पहला विरोधाभास, व्यक्तिगत बचत एक अच्छा गुण है। सर्वविदित है कि व्यक्तिगत बचत करना एक अच्छा गुण है, बचत करनी चाहिए, बचत होनी चाहिए, सभी को बचत करनी चाहिए, लेकिन राष्ट्रीय सामूहिक बचत अनुचित एवं घातक सिद्ध हो सकती है। एक व्यक्ति बचत कर सकता है, लेकिन सामूहिक बचत अनुचित हो सकती है। एक व्यक्ति बचत करता है तो वो उसके लिए लाभप्रद है, लेकिन सभी व्यक्ति अगर सामूहिक रूप से बचत करने लग जाएंगे तो ये एक राष्ट्र के लिए अनुचित है और यह स्थिति घातक सिद्ध हो सकती है, क्योंकि इससे राष्ट्रीय जो उत्पादन है उसकी मांग, उपभोग आदि में कमी हो जाएगी और मंदी की ओर अग्रसर होगा। दूसरी प्रमुख विरोधाभास है, व्यक्ति बैंक से जमा राशियां निकाले तो कोई समस्या नहीं। कोई भी व्यक्ति अपने बैंक से जमा राशि निकाल सकता है, क्योंकि उसकी अपनी बचत बैंक में जमा है तो उसको वो निकाल सकता है, तो इसमें कोई समस्या नहीं है। पर अगर राष्ट्र के सभी व्यक्ति बैंकों से अपनी जमाएं निकाल ले तो बैंक फेल हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर कितने बड़ा विरोधाभास है। एक व्यक्ति बैंक से अपनी जमा राशियां निकाल ले तो कोई समस्या नहीं, बिल्कुल समस्या नहीं, उसका हक है। परंतु अगर राष्ट्र के सभी व्यक्ति बैंकों से अपनी जमाएं निकाल ले तो ऐसी स्थिति में बैंकों के पास कोई राशि नहीं बचेगी, तो बैंक कैसे कार्य करेंगे? तो ऐसी स्थिति में बैंकों के सामने संकट हो, हो जाएगा और बैंक फेल भी हो सकते हैं, क्योंकि बैंक जो है व्यक्तियों के बचत से ही संचालित होते हैं, बचत से ही वो सृजित करते हैं अपनी साख।
तीसरा, प्रकृति की कृपा से अच्छी फसल व्यक्तिगत कृषक की आमदनी में वृद्धि का सूचक है। प्रकृति की अच्छी मेहरबानी रही रहती है तो एक किसान या एक व्यक्ति के लिए अच्छी फसल पैदा होगी तो उससे उस कृषक की आमदनी में, आय में वृद्धि होगी। परंतु अगर समूचे राष्ट्र का कृषि उत्पादन इतना बढ़ जाए कि अति उत्पादन की स्थिति हो जाए तो कृषि उत्पादों के मूल्यों में भारी गिरावट से कृषिगत आमदनी में कमी कृषकों के लिए घातक सिद्ध होगी। प्रकृति की कृपा से अच्छी फसल व्यक्तिगत कृषक की आमदनी में वृद्धि हो सकती है। एक व्यक्ति की, एक कृषक की आमदनी में वृद्धि हो जाती है, बहुत अच्छी बात है। परंतु समूचे राष्ट्र का कृषि उत्पादन बढ़ जाए, बहुत ज़्यादा कृषि उत्पादन, अति उत्पादन हो जाए तो अति उत्पादन की स्थिति में क्या होगा? कृषि उत्पादकों का मूल्य में भारी गिरावट होगी। कृषि उत्पादकों के मूल्यों में भारी गिरावट होने से कृषकों की आमदनी में बहुत कमी होगी, जो कृषकों के लिए घातक होगी। इसलिए एक व्यक्ति के लिए तो आमदनी में वृद्धि का सूचक अच्छा है, परंतु अगर संपूर्ण दृष्टि से देखें तो ये घातक है। एक व्यक्ति मजदूरी में कटौती स्वीकार कर अपनी बेकारी दूर कर सकता है, पर देश के सभी बेरोजगार मजदूरी में कटौती से अर्थव्यवस्था में रोजगार नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि मजदूरी में कटौती राष्ट्र की प्रभावपूर्ण मांग में कमी कर बेरोजगारी को और बढ़ा सकती है। एक व्यक्ति मजदूरी में कटौती कर, कम मजदूरी लेकर और अपनी बेरोजगारी दूर कर सकता है, उसको रोजगार नहीं मिल रहा है उसकी इच्छित मजदूरी पर, तो वो अपनी मजदूरी में कमी करके और वो रोजगार पर लग सकता है। पर सभी बेरोजगार मजदूरी में कटौती नहीं कर सकते। मजदूरी में ऐसे कटौती से अर्थव्यवस्था में रोजगार नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि मजदूरी में कटौती से उनकी आय में निश्चित रूप से कमी होगी। आय में कमी से प्रभावपूर्ण मांग में कमी होगी और प्रभावपूर्ण मांग में कमी होगी तो बेरोजगारी और बढ़ेगी, क्योंकि मांग ही नहीं होगी तो रोजगार कहाँ से देंगे।
एक व्यक्ति द्वारा अपनी आमदनी से अधिक व्यय कर ऋण में डूबना मूर्खता का परिचय माना जाता है। पर अगर पर अगर राष्ट्र विकास तथा मंदी के निराकरण के लिए ऋण ले और घाटे का बजट बनावे तो भी उसे बुद्धिमत्ता माना जाता है। एक व्यक्ति द्वारा अपनी आमदनी से अधिक व्यय कर ऋण में डूबना मूर्खता का परिचय माना जाता है, क्योंकि उसको पता है कि मेरी आमदनी इतनी ज़्यादा नहीं है तो मैं इतना व्यय क्यों करूं, लेकिन वो ऐसा करता है तो वो मूर्ख माना जाता है, अपनी इनकम से ज़्यादा व्यय करता है तो। परंतु अगर राष्ट्र विकास तथा मंदी के निराकरण के लिए राष्ट्र ऋण लेकर के घाटे का बजट बनाता है तो वो उसे राष्ट्र के विकास में मदद मिलती है और उसे बुद्धिमत्ता माना जाता है। नेक्स्ट, एक व्यक्ति अपने निजी लाभ के लिए भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी, कालाबाजारी, लूटपाट में लिप्त होकर लाभ कमा सकता है, पर समूचा राष्ट्र इस प्रकार की गतिविधियों से निश्चित रूप से नुकसान उठाता है। एक व्यक्ति अपने निजी स्वार्थ के लिए भ्रष्टाचार में लिप्त हो सकता है, रिश्वत ले सकता है, कालाबाजारी कर सकता है, लूटपाट कर सकता है, लेकिन यदि संपूर्ण राष्ट्र के व्यक्ति इस तरह से करने लग जाएं तो पूरा देश ही बर्बाद हो जाए और सारी की सारी गतिविधियां टफ हो जाए, नुकसान उठाता है ऐसी स्थितियों से राष्ट्र। किसी उद्योग विशेष में ऊंची कीमतों से उसकी फर्में लाभ कमा सकती है, पर प्रत्येक उद्योग में कीमतें बढ़ जाए तो मुद्रास्फीति के दुष्परिणामों का सामना करना पड़ेगा। कोई भी एक उद्योग है, उस उद्योग के उत्पाद से ऊंची कीमतों से उसके फर्म लाभ कमा सकती है। एक उद्योग तो ऐसा कर सकता है, करता भी है, पर प्रत्येक उद्योग में कीमतें बढ़ जाए तो इसके दुष्परिणाम क्या होंगे सबको पता है। महंगाई बढ़ जाएगी, मुद्रास्फीति बढ़ जाएगी और इस मुद्रास्फीति के दुष्प्रभावों का सामना पूरे राष्ट्र को करना पड़ेगा। एक व्यक्ति के लिए जो व्यवहार बुद्धिमत्तापूर्ण हो, संभव है ऐसा व्यवहार राष्ट्र के लिए मूर्खतापूर्ण सिद्ध हो जाए, जैसे तस्करी, गुप्तचरी आदि। एक व्यक्ति तस्करी कर सकता है, गुप्तचरी कर सकता है, तो ये उसके लिए तो अच्छा हो सकता है, पर ऐसा व्यवहार राष्ट्र के लिए मूर्खतापूर्ण सिद्ध हो सकता है।
इस प्रकार समष्टि आर्थिक विरोधाभास के कई सारे उदाहरण हैं। ये उदाहरण सिद्ध करते हैं कि जो आर्थिक व्यवहार में व्यक्तिगत रूप में उचित एवं लाभप्रद हो सकता है, ऐसा व्यवहार समूचे राष्ट्र के रूप में अनुचित एवं घातक हो सकता है। यही कारण है कि आर्थिक विश्लेषण में व्यष्टि के साथ साथ समष्टि विश्लेषण जरूरी हो जाता है। विश्व व्यापी आर्थिक मंदी के समय कीन्स ने समष्टि विश्लेषण को प्रधानता दी है, क्योंकि आर्थिक विश्लेषण में व्यष्टि के साथ साथ समष्टि विश्लेषण जरूरी हो जाता है। ये दोनों व्यष्टि और समष्टि विश्लेषण एक दूसरे के पूरक हैं, एक के साथ दूसरा जुड़ा हुआ है। दोनों का विश्लेषण आर्थिक दृष्टि से आवश्यक है। ये था हमारा आज का टॉपिक, समष्टि आर्थिक विरोधाभास। Thank you.